है ना, ऐसे भड़का फिर मैंने नहीं सुना तो करने लगा, तो वो मत करना है ना, मैं कट रहा हूँ तो बस बता देना, ठीक है। तैयार बैठे हो बहुत अच्छे से? ज़रा पीछे मुड़ के घर वालों की खुशी देखो कि सुबह आठ बजे उठ रहे हो तुम। तो चलो आज राज खोल देता हूँ, उसके बाद वीडियो चालू करूंगा कि ये सुबह आठ बजे क्यों आना, क्योंकि घर वालों की सबसे पहली प्रॉब्लम तुम्हारे साथ ये रही है कि तुम सुबह जल्दी नहीं उठते हो। और अगर तुम्हारे पीछे खड़े हुए घर वाले हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं या देख के हैरान हैं कि यार ये बच्चा सुबह आठ बजे उठ के कैसे पढ़ाई कर रहा है, तो देखो तुमने आधी जंग वहीं जीत ली है। तभी तो मैं कहता हूं कि commerce baba एक एक्सपीरियंस है। जिनको बहाने मारने वो अभी भी बहाने मार रहे हैं, हम नहीं कर पा रहे हैं, नहीं हो पाएगा ये और वो, लेकिन तुम लोग चैंपियंस हो। तुम लोगों ने वो कर दिखाया है जो वाकई में आज ट्वेंटी ट्वेंटी का बोर्ड तुमसे डिमांड कर रहा है, एक कमिटमेंट, एक सीरियसनेस। और अगर इसी शिद्दत से और गहराई में तैयारी करनी है या और डिटेल्ड वीडियोस चाहिए कि नहीं भैया हमें तो बहुत ही डेप्थ में जाना है, तो आप सबके लिए सिर्फ एक डिसीजन लिया कि आप सबके पास एक हम्बल बंडल होना चाहिए। तो आप commerce baba की ऐप डाउनलोड कर सकते हो और स्टोर सेक्शन में से हम्बल बंडल ले सकते हो। अगर आपको इन डेप्थ डिटेल्ड वीडियोस चाहिए, commerce baba के गेस्ट पेपर्स चाहिए और commerce baba के वो शॉर्ट नोट्स चाहिए जो बाकी जगह दस दस पंद्रह पंद्रह पेजेस के हैं, आप उनको तीन से चार पेजेस में निपटा सकते हो। अगर आपको चाहिए you can always go to our commerce Baba app और स्टोर सेक्शन में twenty days pledge humble bundle available है। शुरू कर।
कहते तू होता कौन है कहने वाला, कहते कौन बातें तेरी सुनने वाला, मुझको ना लेना देना इससे जितने नकली बैठे घर पे सबको एक साथ किया डिसमिस, किया डिसमिस, सबको एक साथ किया।
तो सबसे पहला हमारा एक्टिविटी या टर्नओवर रेशियो में ये आता है और वो है inventory turnover ratio. Now activity ratio या टर्नओवर रेशियो बेसिकली डिपेंडेंट होता है आपके आउटपुट पे, आपके परफॉर्मेंस पे कि कितना प्रोडक्शन हो रहा है, कितना आउटपुट जनरेशन हो रहा है, उस पे आपके पूरे एक्टिविटी रेशियोज बेस्ड होते हैं। नाउ मैं पहला जो रेशियो तुम्हें करवाने वाला हूं, जैसा मैंने बताया कि इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो है, वो ये बता रहा है कि आपकी कितनी इन्वेंट्री जो है, कितना स्टॉक आपका ओवरऑल प्रोडक्शन से निकल के सेल्स में कन्वर्ट हो चुका है, यानी आपकी आउटपुट में कन्वर्ट हो चुका है। तो इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो बोलता है सबसे पहले cost of revenue from operation. Now यहां पे मैं तुम्हें एक चीज बहुत क्लियर कर दूं और आज तुम मेरे साथ और डिटेल नोट्स बनाओगे। मैं बात करता हूं जब cost of revenue from operation की, तो मैं बात कर रहा हूं एक सामान है जो आठ रुपए में बन के तैयार होता है और मार्केट में बिकता है दस रुपए में, तो मैं बात कर रहा हूं भाई उस आठ रुपए की अभी, ये कहलाएगी cost of revenue from operation, कहीं पे लिख लो इसको कॉपी में, और ये कहलाएगा रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। ऐसे बोलते हैं ना यार, वो बंदे को जानता है, हाँ, और उसका भाई, तो this is revenue from operation, this is उसका भाई cost of revenue from operation. कितने में बन के तैयार हुआ वो जो मार्केट में बेचा गया था। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन मतलब क्या, मार्केट से कितना रेवेन्यू कमाया। कॉस्ट मतलब क्या, अच्छा वो जो मार्केट से पैसा कमाया उसकी कॉस्ट कितनी थी, that was cost of revenue from operation. ठीक है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन की कॉस्ट ऐसे याद रख सकते हो। तो आठ रुपए की कॉस्ट दस रुपए में बेचा, this is sales, this is cost, this is sales, this is cost. ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। अब ये हो गया कॉस्ट प्राइस, ये हो गया सेल्स प्राइस। बिल्कुल बच्चों जैसे करते हैं, बचपन में किया था, sales price minus cost price equals to होता है प्रॉफिट। ये करा था भाई मेरे, इतना तो याद होगा कि sales price minus cost price equals to profit, ये भी कहीं कॉपी में लिख लो। तो यार इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो में सबसे पहले लिया cost of revenue from operation, और आपको यही लिखना है, please cost of goods sold मत लिख देना, अगर किसी ने बताया है तो गलत है वो, अब ये काम नहीं करता है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पहले कहलाता था, cost of revenue from operation उसका नया नाम है, लेटेस्ट नेम है as per the CBSE guideline. अब आपको उसके अपॉन में लेना है एवरेज स्टॉक, वो मैं बाद में निकालना सिखाऊंगा। पहले मैं कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड मैंने यहाँ पे सिर्फ रेफरेंस के लिए लिखा है क्योंकि इतनी जगह नहीं है। तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड या cost of revenue from operation जो है, टेक्निकल नाम वही है, है ना। बाबा जी के पास जब पढ़ रहे हो तो याद रखना this is the technical name, this is just for the sake of reference कि जो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है या cost of revenue from operation ही है, वो जो होता है सबसे पहले आप लेते हो उसके अंदर ओपनिंग स्टॉक, प्लस करते हो उसमें नेट परचेजेस जो आपने साल भर में गुड्स खरीदे, प्लस कर देते हो जो छोटे मोटे खर्चे किए आपने प्रोडक्शन में, डायरेक्ट एक्सपेंसेस। अब जिसने मेरे पुराने वीडियोस देखे हैं, मैंने उसमें बहुत क्लियरली बताया था, जो भी फैक्ट्री के अंदर खर्चा होगा, जो भी फैक्ट्री के अंदर खर्चा होगा, जैसा भी होगा, वो सारे आपके डायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं क्योंकि वो प्रोडक्शन से डायरेक्टली रिलेटेड होते हैं। Freight inward, carriage inward, octroi, wages and salaries, fuel, coal, power, gas, ये सब जो होते हैं वो डायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं, उनको भी प्लस करोगे क्योंकि अगेन वो प्रोडक्शन में एक्सपेंस तो हुए, कॉस्ट में तो काउंट हुए। माइनस कर दोगे closing stock, minus closing stock क्यों? क्योंकि ये सामान बिका नहीं और मुझे कॉस्ट उसकी लेनी है जो बिक गया है, तो इसलिए मैंने इसको माइनस कर दिया, तो मेरे पास कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ गया भाई, यानी cost of revenue from operation आ गया। अब इसके और भी फॉर्मूले हो सकते हैं, पहले इसको लिख लो, मुझे यहीं पॉज कर दो और फिर आगे बढ़ते हैं। अब मैं कुछ नया कॉन्टेक्स्ट बताने वाला हूं और जो मैं तुमसे बोलूंगा कि कॉपी में लिखो वो तुम्हें कॉपी में लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये तभी समझ में आएगा जब कॉपी में लिखोगे। क्योंकि मैंने पिछली बार COGS लिखा था और मैं नहीं चाहता कि तुम कंफ्यूज हो, तो मैंने cost of revenue from operation ही लिख दिया। मान लो तुम्हें क्वेश्चन में दिया हुआ है सेल्स, यानी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, ये लिख रहे हो कहीं पे, if in the question revenue from operation is given, sales दी हुई है और परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट जो है, ध्यान देना, लिखा हुआ है ऑन कॉस्ट है, यानी क्वेश्चन में लिखा हुआ है gross profit was 25% on cost, ऐसा लिख दिया है। अब यार सेल्स क्वेश्चन में दिए, यानी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दिया हुआ है, है ना। मैं एग्जांपल के लिए लिख रहा हूं। दिक्कत कहां पे आएगी पता है? क्वेश्चन में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दिया है 5 लाख का और प्रॉफिट बोला है 25% ऑन कॉस्ट है। ऑन कॉस्ट का मतलब समझते हो कि तुम्हें कॉस्ट का परसेंटेज निकालना है, लेकिन क्वेश्चन में तो सेल्स दी हुई है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दिया हुआ है। अब क्या करोगे? अब फंस गए। तो इस कॉन्टेक्स्ट में अगर तुम्हें कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकालना हो, जिसको हम नए लेटेस्ट नाम से जानते हैं cost of revenue from operation निकालना हो, कॉस्ट निकालना हो, वरना जनरली क्या करते हैं मुझे मालूम है, मैं जानता हूं तुम क्या करते हैं। सेल्स दी हुई है, सेल्स का 25% निकालते, माइनस कर देते, कॉस्ट आ जाती, क्योंकि बचपन से सीख रखा है कॉस्ट प्राइस जो आती है वो सेल्स प्राइस माइनस प्रॉफिट होता है। लेटेस्ट इस साल 12वीं कक्षा के हिसाब से देखें तो cost of revenue from operation निकालना है अगर, तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से प्रॉफिट माइनस कर दो। यहीं पे तो रेशियोज में तुम गलती कर रहे हो, क्योंकि क्वेश्चन में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन तो दिया है, लेकिन cbse वालों ने तुम्हारे मजे लेने के लिए परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट दे दिया कॉस्ट पे। लगाओ कॉस्ट पे परसेंट, लेकिन कॉस्ट तो दी नहीं है, क्वेश्चन में तो सेल्स दी हुई है। इसलिए ऐसे कॉन्टेक्स्ट में अगर तुम्हें कॉस्ट निकालनी पड़ जाए तो लिखो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन इनटू कर दो 100, बेस 100 अपॉन 100 प्लस प्रॉफिट परसेंट। मतलब यहां पे तुम्हें प्रॉफिट परसेंट की जगह सिर्फ 25 पुट करना है। मैं करके भी बता देता हूं, लेकिन पहले मुझे यहीं पे कर दो पॉज और ये फॉर्मूला लिख लो, क्योंकि मैं कर, क्वेश्चन करके बताने वाला हूं। तो भैया मैंने वैल्यूज पुट कर दी यहां पे 5 लाख इंटू 100 अपॉन 100 प्लस 25, यानी डिनोमिनेटर में पहुंच जाएगा ये 125। तो भैया यहां पे मैंने finally cost of revenue from operation 4 lakh directly निकाल लिया, क्योंकि मेरे पास एक फॉर्मूला था। अब काफी लोग इसको एक्स करके भी करते हैं, बिल्कुल आप करो अगर आपको एक्स वाला फॉर्मूला अच्छा लगता है, लेकिन वो लोग जिनके पास टाइम नहीं है कुछ सीखने का ऐसा, और ऐसा क्वेश्चन फंस जाए, तो ये उनके लिए सजेशन है भाई कि एक सिंपल सा फॉर्मूला अगर याद रख लोगे तो तुम्हें cost of revenue from operation निकालने में दिक्कत नहीं होगी। अब याद रखो नीचे मैंने प्लस किया था प्रॉफिट, ये बस ध्यान में रख लेना, बाकी और कोई दिक्कत नहीं है। जनरल क्वेश्चन आता है तो, तो फिर भी दिक्कत नहीं है भाई, प्रॉफिट क्वेश्चन में दिया ही हुआ है, सेल्स दी हुई है, सेल्स में से प्रॉफिट माइनस करो, cost of revenue from operation आ गया। लेकिन अगर ऐसा क्वेश्चन फंस जाए, मैं स्पेशली ऐसे क्वेश्चंस की बात कर रहा हूं, तो कृपया करके ये जरूर चेक कर लेना कि वो जो परसेंटेज है वो काय पे दिया हुआ है। अगर सेल्स पे दिया होता डायरेक्ट परसेंट निकालता, माइनस करता इस तरीके से परसेंट निकालने के बाद, और मेरा cost of revenue from operation आ जाता। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा टेक्निकल था और वही नॉलेज मैंने तुम्हें यहाँ पे दी है। तो इसके साथ साथ अब जो एक और चीज आती है अपॉन में, वो थी एवरेज इन्वेंट्री। कृपया करके फॉर्मूला लिख लो, फिर उसके बाद मैं उसके कुछ कॉन्टेक्स्ट तुम्हें बता देता हूं जिससे तुम्हारे सारे आंसर काफी इजीली आना चालू हो जाएंगे। पहले फॉर्मूला एवरेज इन्वेंट्री निकालने का होता है opening inventory plus closing inventory whole divided by 2।
एवरेज निकालना है, इसलिए opening inventory plus closing inventory whole divided by two. जो cost of revenue from operation का मैंने एक फॉर्मूला बताया था, opening stock plus net purchases plus direct expenses minus closing stock, उससे भी कई बार आपको ओपनिंग या क्लोजिंग स्टॉक निकालने को आ सकता है। ये कहीं पे मेंशन कर लेना कि बाबा जी ने बताया है। मतलब मैं तुम्हें इतना तैयार करा दूँ कि प्रैक्टिकल तुम्हारा इस चैप्टर में चुटकियों का खेल हो जाए, क्योंकि अल्टीमेटली ये चैप्टर प्रैक्टिकलिटी का नहीं है, थ्योरी नॉलेज कितनी है या थ्योरेटिकल नॉलेज कितनी है उसका है। ये चीज़ नोट करते चलना। तो जैसा मैंने बताया कि opening inventory plus closing inventory whole divided by two तुम्हारा एवरेज इन्वेंट्री आ जाएगा। अब वो कुछ कॉन्टेक्स्ट बता देता हूं जिस कॉन्टेक्स्ट में तुम्हें कंफ्यूजन हो सकता है। अब यहां पे पता है क्या बोला है क्वेश्चन में और तुम्हें कैसे कंफ्यूजन होगा। देखो भैया, ओपनिंग इन्वेंट्री 1.5 टाइम्स मोर है क्लोजिंग इन्वेंट्री से, तो पहले क्लोजिंग इन्वेंट्री की बात कर लेते हैं। क्लोजिंग इन्वेंट्री को अगर मैं एक्स अज्यूम करता हूं तो मुझे निकालना है कि मेरी ओपनिंग इन्वेंट्री कितनी होगी। अब तुम लोग पता है गलती क्या करोगे, अच्छा 1.5 times more than the closing inventory है, तो ओपनिंग इन्वेंट्री अगर 1.5 टाइम्स है तो हो गया 1.5x, और तुम्हें लगेगा कि तुम्हारा आंसर आ गया। लेकिन भैया इतना ही आसान थोड़ा है, यहां पे सारा खेल जो है ना वो वर्डिंग्स का है। मतलब ये जो तुमने ओपनिंग इन्वेंट्री 1.5x लिखा था वो गलत है, तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा यहां पे ओपनिंग इन्वेंट्री निकालने के लिए ये देखना पड़ेगा कि 1.5 टाइम्स नहीं दिया हुआ। अगर 1.5 टाइम्स अगर आता सिर्फ तो हाँ 1.5x बिल्कुल सही था। क्वेश्चन यहां पे क्या डिफरेंशिएटेड बोल रहा है कि opening inventory is 1.5 times more, यानी आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें x closing inventory से 1.5 टाइम्स मोर है तो क्लोजिंग इन्वेंट्री प्लस 1.5x आपको करना पड़ेगा, तब जाके आप एवरेज स्टॉक निकालोगे। मतलब एवरेज स्टॉक में आप क्या लिखोगे, opening stock plus closing stock divided by two, यानी opening inventory plus closing inventory divided by two. आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, ओपनिंग इन्वेंट्री लेनी पड़ेगी x plus 1.5x, ये ले ली मैंने भाई मेरी ओपनिंग इन्वेंट्री, प्लस करूंगा मेरी जो क्लोजिंग इन्वेंट्री है x और होल डिवाइडेड बाय 2 करूंगा, और जो भी एवरेज स्टॉक दिया होगा वो मैं इसके आगे यहाँ पे लिख दूंगा, क्योंकि क्वेश्चन में एवरेज स्टॉक नहीं दिया होगा तो कुछ भी एक्स नहीं निकलेगा, बट ऑब्वियस है। यहाँ पे बस मुझे यही सिखाना था कि ये गलती हो सकती है। अगर 1.5 टाइम्स मोर लिखा हुआ है तो आपको x plus 1.5x करना है, या 2 टाइम्स मोर है तो x plus 2x हो जाएगा, 3 टाइम्स मोर देन है तो x plus 3x हो जाएगा। लेकिन वो एडिशन का साइन लगाना मत भूलना, वरना तुम्हारा इसका पर्टिकुलर क्वेश्चन गलत हो सकता है। सेकंड एक्टिविटी रेशियो आता है हमारा ट्रेड रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो। अब now mainly context जो ट्रेड रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो का आता है वो कॉन्टेक्स्ट बड़ा सिंपल सा है। वो कॉन्टेक्स्ट है कि भैया ये बताओ कि रेवेन्यू कौन सा ले। तो इसमें एक चीज ध्यान रखना कि रेवेन्यू जो तुम्हारा इसके अंदर आता है वो है credit revenue from operation upon average trade receivable. Now कहीं पे ये नोट कर लो कि when it comes to trade receivable I am talking about debtors as well as bills receivable, ये दोनों की बात करते हुए चल रहा हूं। तो फिर से मैं बोल देता हूं, जो ट्रेड रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो आया वो आया credit revenue from operations upon average trade receivable से। Now credit revenue from operation जो है उसको कई बार तुम्हें फाइंड आउट करना पड़ सकता है और ये क्वेश्चंस काफी इजी आते हैं, बेसिक मैथमेटिक्स भी आती है तो हो जाएगी। इसलिए मैं फिर भी एक बार बता देता हूं कि revenue from operation is a mix of cash revenue from operation plus credit revenue from operation. तो अगर कभी भी क्वेश्चन में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दिया हुआ है और उससे रिलेटेड कुछ दिया हुआ है तो कंफ्यूज मत होना, माइनस प्लस करके तुम्हें क्रेडिट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन निकालना होगा, बस जिंदगी उसके बाद आसान हो जाएगी। ये फॉर्मूले के अंदर ज्यादा कुछ कॉन्टेक्स्ट में बोलने को है नहीं, जो है वो मैंने बता दिया। उसके अलावा नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। थर्ड आता है इसी के अंदर ट्रेड पेबल टर्नओवर रेशियो। अब भाइयों देखो इसके अंदर भी कुछ खास नहीं है। परचेज जो होती है वो भी दो तरह की होती है, कैश परचेज और क्रेडिट परचेज। तो आपको वही देखना है कि इसके अंदर यानी ट्रेड पेबल टर्नओवर रेशियो के अंदर सिर्फ क्रेडिट परचेज को लेना है। तो credit purchase upon average trade payables. Now average trade payables जब आप निकालोगे तो अगेन आप जानते हो कि इसके अंदर आपको बिल्स पेबल और क्रेडिटर्स दोनों को लेके चलना है। Now average trade payable और एवरेज, अ, जो ट्रेड रिसीवेबल्स है वो कैसे निकालना होगा, but obviously opening trade receivable plus closing trade receivable whole upon two करके एवरेज ट्रेड रिसीवेबल आएगा पिछले वाले के लिए। एवरेज ट्रेड पेबल निकालना है तो again opening trade payable plus closing trade payable whole divided by two. जहां पे टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए वहां पे अपन नहीं करेंगे क्योंकि ये बहुत इजीली निकल सकता है। बस ये चीज ध्यान रखना, चाहे वो ट्रेड रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो हो चाहे ट्रेड पेबल टर्नओवर रेशियो हो, ट्रेड रिसीवेबल में क्रेडिट सेल्स आएगी यानी क्रेडिट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आएगा, और जो ट्रेड पेबल टर्नओवर रेशियो है उसके अंदर क्रेडिट परचेजेस आएगी, वो भी नेट वाली जिसमें से परचेज रिटर्न माइनस हो चुका है। और इसके अंदर फोर्थ काफी इजीएस्ट पार्ट जो आता है वो आता है वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो। अब ये क्यों इजी है, क्योंकि मैं तुम्हें पूरी बैलेंस शीट अगेन याद करा चुका हूं। तो वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो का फॉर्मूला होता है, अ, net sales upon working capital, या बिल्कुल टेक्निकल कॉन्टेक्स्ट में बोलूं जो आपकी बोर्ड की लैंग्वेज है, revenue from operations upon working capital. अब ये जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है ये तो सेल्स ही हो गया। वर्किंग कैपिटल क्या होती है? वर्किंग कैपिटल कुछ नहीं है, बैलेंस शीट दी हुई है तो करंट एसेट्स को टोटल करो, माइनस कर दो उसमें से जो पूरी करंट लायबिलिटीज है। अब मैंने तुम्हें बता दिया है बैलेंस शीट के अंदर होते हैं पांच item, share holders fund, non current liability, current liability, non current assets, current assets. अब ये कैसे भी मिक्स बैग दे सकते हैं, टोटल एसेट्स दे दिए, और नॉन करंट एसेट दे दिए, तो भैया total asset minus non current asset, current asset आ गया, कौन सी बड़ी चीज है। या टोटल लायबिलिटीज दे दी और कैपिटल एम्प्लॉयड दे दिया। अब मैं सिखा चुका हूं कि कैपिटल एम्प्लॉयड के अंदर शेयर होल्डर्स फंड और नॉन करंट लायबिलिटीज है, तो भैया क्या करना है, तीन ही चीज से तो पूरा इक्विटी एंड लायबिलिटीज बनता है, share holders fund, non current liability और करंट लायबिलिटी। तीनों में से दो तो कैपिटल एम्प्लॉयड में ही आ गए, टोटल लायबिलिटीज में से कैपिटल एम्प्लॉयड माइनस कर दो, बची करंट लायबिलिटी। मैं तो वो डिस्कस कर रहा हूं जो वाइल्डेस्ट इमेजिनेशन में तुमसे पूछा जा सकता है, क्योंकि मैंने बैलेंस शीट याद करा दिया और तुम्हारे दिमाग में बैलेंस शीट चलती ऐसी है। अच्छा चौड़ाई में देखो तो दो ही चीजें, इक्विटी एंड लायबिलिटीज और एसेट्स। फिर इक्विटी एंड लायबिलिटीज के अंदर तीन पार्ट, एसेट्स के अंदर दो पार्ट। वो तीन पार्ट कौन से? Share holders fund, non current liabilities, current liabilities. Assets के अंदर दो पार्ट कौन से? नॉन करंट एसेट्स और करंट एसेट्स। अब भटा जो भी फॉर्मूला बनाना है बना दो इसके ऊपर, तुम इधर उधर करके पूरा मिक्स करके आंसर लेके आ सकते हो। शेयर होल्डर्स फंड और नॉन करंट लायबिलिटीज दोनों को प्लस कर दो, शेयर होल्डर्स फंड और non current liabilities equals to कहलाता है कैपिटल एम्प्लॉयड। सब सिखा चुका हूं मैंने, जो यहां पे कंसेप्ट क्लियर करें उसके बाद तुमसे ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं है जिसमें इस तरह के कंफ्यूजन में तुम्हें अड़ा सके या कोई रोक भी सके तुम्हें। तो जैसा मैंने वर्किंग कैपिटल के बारे में बताया, current assets minus current liabilities, अब इसके आसपास कोई भी क्वेश्चन बना दिया जाए तुम्हें बनना चाहिए। तो working capital turnover ratio equals to revenue from operations upon working capital.
कहते कौन बातें तेरी सुनने वाला, मुझको ना लेना देना इससे जितने नकली बैठे घर पे सबको एक साथ किया डिसमिस। किया डिसमिस, सबको एक साथ किया।